हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर। और आज के इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि pregnancy के लास्ट महीने, मतलब कि नौवें महीने में गर्भ में बच्चे की हलचल कैसी होती है, बच्चा कहाँ किक करता है, बच्चा कितनी हलचल करता है, आपको हलचल नाभि के ऊपर महसूस होनी चाहिए या नीचे महसूस होनी चाहिए, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। और साथ में बच्चे की कितनी हलचल करना नॉर्मल है और नौवें महीने में ऐसी कौन सी गड़बड़ चीज़ है जो आपको दिखती है तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए बच्चे की हलचल से जुड़ी हुई। तो ये वीडियो आप सभी महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है अगर आपका नौवां महीना स्टार्ट हो गया है या लगने वाला है, ठीक है। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, छोटी सी वीडियो को पूरा जरूर देखें पूरी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। कई बार क्या होता है, मैंने सब कुछ वीडियो में बताया होता है, लेकिन मेरी कुछ प्यारी प्यारी Friends हैं जो वीडियो पूरा नहीं देखती हैं और सेम क्वेश्चन कमेंट्स बॉक्स में करती हैं। इसलिए डियर, आप वीडियो पूरा देखें, आपको बच्चे की हलचल से जुड़ा हुआ कोई भी डाउट नहीं रहेगा, आपको सारे जवाब इस वीडियो में ही मिल जाएंगे। तो पहले वीडियो पूरा देख लें, फिर अगर कोई डाउट रहता है तो आप बेशक मुझे कमेंट्स कर सकती हैं। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखते हैं तो अगर पसंद आता है तो एक लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे ही Friends pregnancy का नौवां महीना लगता है तो सब क्या सोचने लगते हैं, जल्द से जल्द बच्चा मेरे पास आ जाए। जो आठ महीने का जो सब्र का घड़ा होता है ना, वो पूरा भर जाता है। फिर अब ये लगता है बस नौवां महीने लग गया, बस बच्चा आ जाए जल्दी से। होता है ऐसा, सबके साथ होता है, मैं समझ सकती हूँ उस चीज़ को। तो Friends नौवें महीने में क्या होता है कि डॉक्टर आपको खुद बोलती है कि बच्चे की हलचल पर आपको ध्यान देना है। नौवें महीने में बच्चे की हलचल को काउंट करना है। नौवें महीने क्या होता है कि डिलीवरी का टाइम होता है, कभी भी आपको लेबर पेन आ सकता है, कभी भी डिलीवरी आपकी हो सकती है। और ऐसे में बहुत से केसेस होते हैं कि बच्चे एकदम से हलचल अपनी बंद कर देते हैं या कम करते हैं। तो इसीलिए डॉक्टर बोलती है कि आपको नौवें महीने में अपने बच्चे की हलचल पर स्पेशली ध्यान देना है और अलर्ट रहना है। अब pregnancy के नौवें महीने में क्या होता है Friends कि आपका बच्चा पूरे तरीके से ग्रोथ ले चुका होता है, तो आपके बच्चे की जो हलचल होती है ना वो थोड़ी सी कम हो जाती है पहले के मुकाबले। पहले आपका बच्चा गोल गोल पूरे पेट में घूमता था, इधर से उधर, उधर से इधर, अपनी पोजीशन चेंज करता रहता था, बट अब ऐसा नहीं होगा। बच्चे को जगह कम पड़ने लगती है, जिस वजह से बच्चा फिर गुलाटी नहीं मार पाता है टोटली, मतलब पेट में। तो जिस वजह से बच्चे की जो हलचल है वो कम महसूस होने लगती है, बच्चे को उतनी जगह ही नहीं मिल पाती है। और इस वजह से भी क्योंकि नौवें महीने तक आपका बच्चा अपना सर नीचे कर लेता है और आपके पेल्विस एरिया में फिक्स होने लगता है, जिस वजह से आपको आपके बच्चे की हलचल नाभि के आसपास फील होने लगती है।
क्योंकि बच्चे का सर नीचे आ जाता है और पैर ऊपर होते हैं। तो ये हेड डाउन करने का भी लक्षण होता है कि अगर आपके बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है तो आपको आपके बच्चे की हलचल नाभि के आसपास फील होंगी। नाभि के हल्का सा नीचे या हल्का सा ऊपर कहीं भी आपको महसूस हो सकती है। लेकिन pregnancy के नौवें महीने में जब आपका बच्चा हलचल करेगा या किक करेगा तो आपको जो बच्चे की किक या हलचल महसूस होगी वो बहुत तेज़ी से होगी, बहुत स्ट्रांग होगी। आप अगर लेटे हैं तो आपका पूरा पेट ही इधर उधर हिल जाएगा, मतलब क्लियर आपको पता चलेगी। ऐसे लगेगा कि बच्चे ने बिल्कुल नज़दीक से ही बिल्कुल किक किया है या हलचल की है। आप अगर पेट पे हाथ रख के लेटे हुए हैं या बैठे हुए हैं और जब बच्चा किक करता है तो आपको बिल्कुल झटके सा लगता है, ऐसा लगता है बिल्कुल बच्चा बिल्कुल पास में ही है, ऐसे महसूस होता है। तो बच्चे की जो नौवें महीने में हलचल होती है वो काफ़ी तेज़ी से होती है और स्ट्रांग फील होती है। अब एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। अगर आपके बच्चे की पोजीशन गर्भ में उल्टी, आड़ी, तिरछी है तो फिर आपको स्पेशली बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत होती है। टाइम टू टाइम बच्चे की हलचल पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। यहाँ तक कि बच्चे की हलचल को भी आपको काउंट करना चाहिए, बच्चे की किक को आपको काउंट करना चाहिए, क्योंकि बच्चे की ऐसी पोजीशन में हलचल में चेंजेस आ सकते हैं। इसीलिए बच्चे की हलचल पर किसी भी तरीके की लापरवाही ना करें। अगर आपको कभी भी महसूस हो रहा है कि बच्चे ने दो घंटे तक कोई भी हलचल नहीं की है, बिल्कुल शांत है बच्चा, आप लेट जाते हैं, ठंडा पानी पी लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, फिर भी दो घंटे तक अगर आपको बच्चे की हलचल महसूस ही नहीं हुई है तो ये सीरियस बात है। ऐसे में आपको बिना वेट किए हुए तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, ठीक है, वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि घर में एक हेल्दी बच्चे की हलचल दो घंटे में दस बार तक होनी ही चाहिए। इसीलिए दो घंटे तक अगर आपको बच्चे की हलचल महसूस ना हो या कम महसूस हो तो फिर आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि शायद कोई प्रॉब्लम बच्चे में हो रही है, बच्चे को शायद कोई दिक्कत हो रही है। तो Friends, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि नौवें महीने में आपका बच्चा कैसे हलचल करता है, कितनी हलचल करता है और कहाँ हलचल करता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। मिलती हूँ आप सबसे अब अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, क्योंकि आप हैं तो हम हैं और हम हैं तो ये Reshu's vlog यूट्यूब चैनल है। Bye bye, thank you.